Hello everyone and welcome to our channel PhysioSaurus. आज के इस टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे tibiofemoral alignment and weight bearing forces के बारे में। तो ये हमारा knee complex पे दूसरा वीडियो है। इस वीडियो को हम लोग डिटेल में बात करेंगे क्योंकि ये जो सारी चीज़ें अभी हम लोग जानेंगे वो आपका कंसेप्चुअल चीज़ें हैं और अगर वो क्लियर होंगी आपको तो आपको एग्जाम्स में भी बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा और कल को आपका जब आप पेशेंट देखेंगे तो उसमें आपको समझ में आएगा कि जो आपका genu varum है या फिर genu valgum है उसका डिफॉर्मिटी कैसा होता है और भी कई सारी चीज़ें हम लोग अभी डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है हमारा ये। जो मैं बुक इसमें मैंने रीड किया है वो भी हमारा सिंथिया नॉर्किंस ही है, तो आप लोग उस बुक को रीड कर सकते हैं। मेरा तो ये एडवाइस रहेगा कि अगर आप उस बुक को अगर आप खोल करके बैठेंगे और इस वीडियो को देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी। तो ये है हमारा दूसरा वीडियो। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो मैं दो तीन चीज़ें हैं जो कि इसको डिस्कस कर लेता हूँ, उससे आपको चीज़ें आसान हो जाएंगी समझने में। पहला तो ये है कि ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, ये एक टर्म है, ठीक है। दूसरा एक टर्म आता है tibiofemoral angle, इसको भी हम लोग थोड़ी देर में समझते हैं, ठीक है। अब देखिए लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस क्या होता है। लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस बेसिकली एक लाइन है जिसको हम लोग ड्रॉ कर रहे हैं किसी भी बोन के बीचों बीच, ओके। तो अगर हम लोग फीमर बोन की बात करें तो उसका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस क्या होगा, इस डायग्राम से समझिए। ये ऊपर का डायग्राम अगर आप देखेंगे तो ये जो रेड वाला जो है, ये डीप रेड वाला ये जो लाइन है, ये है हमारा क्या लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस। अगर आप देख सकते हैं ये फीमर के बिल्कुल बीचों बीच ये हमने यहाँ तक आकर के ये ड्रॉप किया है, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस ऑफ टीबिया के बारे में बात करेंगे तो ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस ये है हमारा टीबिया का, ओके। तो बोन्स के बीचों बीच में हमने एक लाइन ड्रॉ किया। अब ये लाइन का क्या रेलेवेंस है अभी हम लोग थोड़ी देर में समझते हैं इसको, okay. So longitudinal axis of femur is oblique, ठीक है। वापस से डायग्राम देखिए, अगर आप यहाँ पे डायग्राम देखेंगे तो आप यहाँ पे डायग्राम में अगर आपको समझ में आ रहा हो तो लाइन जो है वो सीधा नहीं है, ठीक है, सीधा नहीं है। सीधा का मतलब कुछ ऐसा होता है, ठीक है, सीधा नहीं है बल्कि क्या है, हल्का ऑब्लिक है, हल्का ऑब्लिक है, okay. So the longitudinal axis ये है आपका straight line, okay, this one is straight line, but if you will see this line, this line is oblique, ठीक है। चलिए, तो स्ट्रेट ना होकर के जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है फीमर का वो क्या है, हल्का ऑब्लिक है। और अगर आप प्रॉक्सिमल से डिस्टल एंड अगर आप जाएंगे फीमर के तो वो किस तरह से आपके बॉडी में प्लेस्ड है, इन्फीरियरली है और हल्का बॉडी के सेंटर की तरफ है, मीडियली है, ओके। तो ये तो हुआ फीमर का नॉर्मल पोजीशन। अगर मैं बात करूं टीबिया के बारे में तो उसका जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है that is almost vertical to the body, ठीक है। तो ऑलमोस्ट अगर वर्टिकल कहने का क्या मतलब हुआ कि जमीन से वो कितना डिग्री बनाएगा, 90 डिग्रीज बनाएगा। समझने के लिए मैं बोल रहा हूँ। यहाँ पे डायग्राम में वापस से देखिए, तो अगर आप देखेंगे तो ये पाएंगे कि ये ऑलमोस्ट वर्टिकल है। तो वर्टिकल कहने का ये मतलब हुआ कि ज़मीन से ये 90 डिग्री के आसपास बना रहा है। लेकिन फीमर क्या होगा, चूँकि ये वर्टिकल नहीं है तो वर्टिकल नहीं होने के कारण क्या होगा, ये ज़मीन से अगर आप देखेंगे तो 90 डिग्रीज तो ये वाला है, लेकिन अगर ज़मीन से देखेंगे तो आप जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है अगर फीमर का 90 डिग्री से हमेशा कम होगा क्योंकि वो ऑब्लिक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ पे दो चीज़ें हम लोगों को समझ में आई। दो चीज़ें क्या क्या हैं कि फीमर का जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है that is oblique, और जो टीबिया का लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है वो एकदम वर्टिकल है। तो अब क्या है कि तो चूंकि longitudinal axis of femur is oblique and the longitudinal axis of tibia is almost vertical, so they both form an angle medially at the knee joint of 180 to 185 degrees. तो इन इस तरह का अलाइनमेंट के कारण फीमर और टीबिया के बीच का जो एंगल होता है वो 180 टू 185 डिग्रीज तक होता है। अब आप कहेंगे कि ये 5 डिग्री एक्स्ट्रा कैसे आ गया, 180 तक तो समझ में आता है। 5 डिग्री एक्स्ट्रा इसलिए आया क्योंकि जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है फीमर का वो हल्का ऑब्लिक है, ठीक है। तो इससे क्या हो जाता है, अब आप इस डायग्राम को अगर आप देखें, यहाँ पे मैं इरेज कर देता हूँ इसको। अगर आप इस डायग्राम को अगर आप यहाँ पे देखें तो ये हमारा ग्राउंड, ओके, और ये है हमारा जो लाइन है, ये है 180 डिग्री वाला लाइन। ये अगर आप पूरा देखेंगे तो ये 180 डिग्री है, लेकिन चूंकि longitudinal axis of the femur is oblique, यहाँ पे एक्स्ट्रा 5 डिग्री आ रहा है, ओके। तो एक्स्ट्रा 5 डिग्री जब आप काउंट करेंगे 180 प्लस 5 डिग्रीज, तो that will be around 185 degrees, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं यहाँ पे कि एक्स्ट्रा 5 डिग्री कैसे आया। So that's why femur is angled up to 5 degrees of vertical, okay, creating a slight physiological normal valgus angle at knee, and that valgus angle is known as tibiofemoral angle. तो मेरे ख्याल से आप लोगों को चीज़ें अभी समझ में आ रही होंगी कि जो टीबिया और फीमर का अलाइनमेंट है वो किस तरह से है, ओके। अब हम लोग weight bearing पे भी थोड़ा बात कर लेते हैं आगे चल करके। Now the next point is, if medial tibiofemoral angle is greater than 185 degrees, an abnormal condition known as genu valgum exist. क्या है कि अगर 85 degrees, sorry, 85 185 डिग्री से अगर ग्रेटर हुआ तो क्या आपका कौन सा कंडीशन कहलाएगा, genu valgum. ओके, और यही चीज़, यही आपका tibiofemoral angle अगर 175 डिग्रीज या उससे कम है, ठीक है, लेसर और इक्वल टू, तो वो कौन सा कंडीशन कहलाएगा, तो आपका कंडीशन कहलाता है genu varum. तो ये दो चीज़ आप लोगों को बिल्कुल याद होना चाहिए, और ये दो चीज़ें आपको तभी याद होंगी जब आपको पता चलेगा कि tibiofemoral angle क्या है। Tibiofemoral angle वापस एक बार रिपीट करते हैं। So tibiofemoral angle is the angle between the longitudinal axis of the femur and the longitudinal axis of the tibia. Okay, and since femur is angled up to 5% of vertical, sorry 5 degrees of vertical, so that creates a slight physiological valgus angle at knee. तो यहाँ तो चीज़ें अब समझ में आ गई। Now these condi- conditions alters compressive and tensile stresses on the medial and lateral compartment of the knee joint. What are those conditions we are talking about? So we are talking about the genu valgum and genu varum condition. अब क्या है कि ये जो कंडीशंस हैं, ये genu varum और ये जो genu valgum वाले जो कंडीशंस हैं, वो, जो स्ट्रेस है या फिर कंप्रेसिव जो लोड है वो कैसे ऑल्टर करता है, इस कंडीशन में वो कैसे ऑल्टर होता है, यानी कि मीडियल और लेटरल कंपार्टमेंट में जो नॉर्मल कंडीशन पे जो लोड पड़ रहा था और जो इन कंडीशंस में जो लोड पड़ रहा है वो कैसे डिफरेंस है, उसको हम लोग जानेंगे थोड़ी देर बाद। उसको जानने से पहले सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि tibiofemoral alignment को अब आखिर चेक कैसे किया जाए कि ये नॉर्मल है या नहीं है। तो उसको चेक करने के लिए एक लाइन यहाँ पे आता है जिसका नाम है Weight bearing लाइन। इस Weight bearing लाइन को हम लोग कह देते हैं मैकेनिकल एक्सिस, जो कि आपको इस डायग्राम में यहाँ पे दिख रहा है। इसको ड्रॉ किया जाता है रेडियोग्राफ पे, चाहे वो एक्सरे हो गया या फिर वो एमआरआई हो गया, वो कोई भी चीज़ हो गया। उसको आप ड्रॉ करेंगे। कैसे ड्रॉ करेंगे, उसका एक तरीका होता है। लाइन को हम लोग ड्रॉ करते हैं centre of the femoral head to the centre of head of talus. Okay, तो अगर आप इस डायग्राम को अगर आप देख रहे हैं, एनाटॉमिकल एक्सिस वाला जो ये जो डीप रेड में है उसको आप भूल जाइए भाई आप, ठीक है। ये जो लाइट रेड है इसको अगर आप देखेंगे, so this line is known as mechanical axis या फिर Weight bearing लाइन। तो अगर आप देखेंगे तो ये स्टार्टिंग कहाँ से है, from the head of the femur to the head of the talus, to the talus bone. तो यहाँ से यहाँ तक इसको ड्रॉ कर दीजिए, ये हमारा बन जाता है Weight bearing लाइन या फिर मैकेनिकल एक्सिस। और अगर आप देखेंगे इस, इसी डायग्राम में ही कि Weight bearing लाइन से जो हमारा लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है फीमर का, वो हल्का टिल्टेड है, पोस्टीरियरली टिल्टेड है। तो यहाँ से भी आपको समझ में आ रहा है कि आपका जो फीमर का प्लेसमेंट है और वो जो फीमर पाँच डिग्री का एंगल है वो कैसे बना रहा है। हालांकि इसको तो अभी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो femur is, femur is five degrees off vertical, okay. और इसी कारण से जो हमारा Weight bearing line, अगर सिर्फ इस, इस लाइन में ही आपका अलाइनमेंट होता है, मतलब कि इसी लाइन में आपका दोनों चीज़ें आ जाती हैं, यानी कि टीबिया का भी लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस इसी लाइन में हो जाता और फीमर का भी लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस इसी लाइन में हो जाता, तो जो tibiofemoral angle बनता वो कितना बनता, 180 डिग्रीज बनता। लेकिन चूंकि पाँच डिग्री एक्स्ट्रा है तो अब हमारा ये 180 डिग्रीज ना होकर के कितना हो गया है, 185 डिग्रीज। ओके, चलिए, so line drawn from the center of the femoral head to the center of head of talus on the radiograph, and this line is known as weight bearing line. Now in normal knee alignment, this line passes through the center of joint. Center of joint मतलब कि knee joint के बारे में बात हो रही है। Okay, so the center of the knee joint between the intercondylar tubercle. Now the intercondylar tubercle is present in the tibia, and this term we have already discussed this term in the previous video. तो इंटरकॉन्डाइलर ट्यूबरकल कहाँ पे होता है, टीबिया में होता है, और इसका ये काम है कि ये दोनों कंपार्टमेंट को डिवाइड करता है, यानी कि मीडियल कंपार्टमेंट और लेटरल कंपार्टमेंट। तो ये एनाटॉमी का पार्ट था, इसको हम लोगों ने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, यहाँ पे मैंने एक दो डायग्राम यहाँ पे ऐड किया है। ये दो डायग्राम का क्या रिलेवेंस है उसको अभी हम लोग जस्ट समझ लेते हैं। अभी मैं यहाँ पे भूला नहीं हूँ, मैंने यहाँ पे एक बात बोला था कि these conditions alters compressive and tensile stress on the medial and lateral compartments of knee joint. तो हम लोग ये भी बात करेंगे कि genu varum और genu valgum में जो हमारा, आ, ये जो ऑल्टरेशन है, आ, Weight bearing जो होता है वो किस तरह से होता है, मतलब मीडियल कंपार्टमेंट पे लोड ज़्यादा पड़ेगा या फिर लेटरल कंपार्टमेंट पे लोड ज़्यादा पड़ेगा, वो सब सारी चीज़ों को हम लोग जस्ट डिस्कस करेंगे। तो अब हम लोग उसकी तरफ पहुंच रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग भूमिका बना रहे हैं। Now note का पहला लाइन है कि इन बायलेटरल स्टांस, मतलब कि जब आप दोनों पाँव पे खड़े होते हैं, weight bearing stresses on knee joint, ठीक है। Weight bearing, अ, सबसे ज़्यादा कहाँ पे पड़ता है, knee joint पे पड़ता है, एंड वो जो Weight bearing होता है that is equally distributed in the medial and lateral condyles, ठीक है। तो वो जो वेट होता है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, मीडियल कॉन्डाइल में भी सेम वजन पड़ता है, लेटरल कॉन्डाइल में भी सेम वजन पड़ता है। लेकिन जैसे ही आप यूनिलेटरल स्टांस में आते हैं, यानी कि एक पाँव पे खड़े होते हैं, तो स्टैंड फेज के दौरान जो आपका Weight bearing line है वो शिफ्ट कर जाता है। Weight bearing line ये है आपका, ये जो बीच का लाइन है ये, ठीक है।
ये शिफ्ट कर जाता है किसकी तरफ, टुवर्ड्स द मीडियल कंपार्टमेंट। क्यों शिफ्ट कर जाता है? क्योंकि बेस ऑफ सपोर्ट जो है वो छोटा हो जाता है। बेस ऑफ सपोर्ट क्या होता है, ये भी एक छोटा सा टर्म है। बेस ऑफ सपोर्ट ऐसा कह लीजिए कि हम लोग सरफेस एरिया को कहते हैं जो आपका यूज्ड अप होता है जब भी आप खड़े होते हैं या बैठे होते हैं। जैसे कि डायग्राम से समझिए, एक बंदा है, आप ही हैं या मैं ही हूँ, तो ये खड़ा है, तो अगर आप देखेंगे तो इन दोनों के बीच का जो इस गैप है, दोनों पाँव के बीच का गैप, वो बन जाता है हमारा बेस ऑफ सपोर्ट। अगर जो कोई लेटा हुआ है, ऐसे ही लेटा हुआ रहेगा, तो अगर आप लेटा हुआ देखेंगे तो बेस ऑफ सपोर्ट क्या होगा, इतना बड़ा हो गया, तो इसके कंपैरिजन में क्या हो गया, बढ़ गया ना। लेकिन लेट्स से कि कोई एक बंदा है जो कि एक पाँव पे ही खड़ा है, ठीक है, एक पाँव पे ही खड़ा है, तो बेस ऑफ सपोर्ट क्या होगा, और भी छोटा हो गया, ठीक है। अब ये तो हुआ बेस ऑफ सपोर्ट। अब इसका रेलेवेंस क्या है? इसका रेलेवेंस ज़्यादातर, ज़्यादातर क्या, इसका रेलेवेंस जो है वो बैलेंसिंग एक्टिविटीज़ में है। जैसे कि बेस ऑफ सपोर्ट जितना घटता चला जाएगा उतना ही ज़्यादा आपके गिरने के चांसेस होंगे, ओके। और बेस ऑफ सपोर्ट जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा आपका गिरने के चांसेस घटेगा। इसीलिए हम लोग जब भी पेशेंट बैलेंसिंग जिसका प्रॉब्लम होता है, हालांकि ये न्यूरो का चीज़ है बट स्टिल, ठीक है, तो जिसका बैलेंसिंग में प्रॉब्लम होता है तो हम क्या करते हैं, उसको लेटा करके सारी चीज़ें करवाते हैं, धीरे धीरे उसका शिफ्टिंग करवाते हैं, लेटना सिखाते हैं, पहले लेट करके सारी एक्टिविटीज़ वगैरह परफॉर्म किया जाता है, क्योंकि वो सबसे रिलैक्स्ड होता है ना, और उसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, पेशेंट अनस्टेबल नहीं होगा, धीरे धीरे उसको इम्प्रूव करते हैं, ठीक है, फिर उसका लेटा करके बैठाते हैं। अब आप कहेंगे कि जब बैठा हुआ है इंसान, चेयर पे बैठा हुआ है, तो उसका बेस ऑफ सपोर्ट क्या होगा? तो मान लीजिए ये चेयर है, ये चेयर है, ठीक है, ये पूरा एक चेयर हो गया, और ये आपका बैठा हुआ है यहाँ पे हाथ है, और ये यहाँ पे दोनों पाँव है। तो अगर आप बेस ऑफ सपोर्ट देखेंगे तो ये इतना दूर आपका बेस ऑफ सपोर्ट जाएगा। सो दिस इज वाई सबसे कम रिस्क अगर आप कहेंगे गिरने का, अगर सबसे कम रिस्क कहेंगे तो वो क्या होगा, स्लीपिंग पोजीशन उसके लिए होगा। लेकिन अगर सबसे ज़्यादा रिस्क अगर आप कहेंगे तो सबसे ज़्यादा रिस्क फॉलिंग का, अगर सबसे ज़्यादा रिस्क की अगर मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा रिस्क कहाँ होगा, सिंगल पाँव पे खड़ा होने पर, ठीक है। तो जैसे जैसे अब आपको समझ में आ रहा है, जैसे जैसे बेस ऑफ सपोर्ट घटता चला जा रहा है वैसे वैसे जो फॉलिंग इंजुरी है या फॉलिंग का जो रिस्क है वो बढ़ता चला जा रहा है। इसीलिए बेस ऑफ सपोर्ट एक पाँव पे खड़ा जैसे ही आप हो रहे हैं, पहले आप दो पाँव पे थे तो बेस ऑफ सपोर्ट बड़ा था, लेकिन जैसे ही आप सिंगल पाँव पे आए बेस ऑफ सपोर्ट घट गया, ओके। तो जैसे ही बेस ऑफ सपोर्ट घटा वैसे ही आपका जो गिरने का चांसेस है वो भी बढ़ जाएगा। तो चूंकि आपका बॉडी आपको गिरने नहीं देगा, इस कारण से पहले जो वेट मीडियल कंपार्टमेंट पे और लेटरल कंपार्टमेंट पे दोनों पे इक्वल इक्वल पड़ रहा था, अब वेट कहाँ पड़ेगा, मीडियल कंपार्टमेंट में, में ज़्यादा पड़ेगा और लेटरल कंपार्टमेंट में कम वजन आएगा।
तो I am very sure कि I am making myself clear to you, ठीक है। हालांकि ये कुछ न्यूरो का टॉपिक हो गया है इसमें, बट ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं। दिस शिफ्टिंग, अब ये शिफ्ट कर रहा है वजन from the lateral to the medial side, it increases compressive forces on the medial compartment. Okay, चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं ये दो deformity के बारे में, genu valgum और genu varum, कैसे इसमें ऑल्टरेशन होता है। तो genu valgum में क्या होता है कि weight bearing लाइन जो है वो शिफ्ट कर जाता है from the medial to the lateral compartment. Imagine कीजिए पहले दोनों में बराबर वजन पड़ रहा था, अब जैसे ही मीडियल से लेटरल कंपार्टमेंट में शिफ्ट कर गया weight bearing लाइन, तो सबसे ज़्यादा वेट कहाँ पड़ेगा, लेटरल कंपार्टमेंट में पड़ेगा। तो genu valgum में सबसे ज़्यादा वजन कहाँ पड़ता है, लेटरल कंपार्टमेंट में पड़ता है। ओके, genu varum में सबसे ज़्यादा वजन कहाँ पड़ेगा, मीडियल कंपार्टमेंट में पड़ेगा। क्यों? क्योंकि weight bearing लाइन जो है वो शिफ्ट कर जाता है lateral to the medial compartment. Okay, अब यहाँ पे एक थोड़ा डायग्राम से भी हम लोग समझ लेते हैं। नॉर्मल में क्या है, मान लीजिए ये weight bearing लाइन है, ये वाला लाइन। genu valgum में क्या हो रहा है, weight bearing लाइन जो है वो शिफ्ट कर जा रहा है मीडियल से लेटरल। क्यों? अब आप अगर इस डायग्राम को गौर से देखेंगे तो लेटरल वाला जो है ये हो गया लेटरल साइड, ये हो गया मीडियल साइड, ठीक है। पहले तो लेटरल वाला जो है वो थोड़ा दूर था, ये हो गया नॉर्मल वाले में ये लेटरल हो गया, ये मीडियल हो गया, ठीक है। इसी तरह से ये मीडियल हो गया, ये लेटरल हो गया। तो अगर आप नॉर्मल से कंपैरिजन करें तो नॉर्मल में लेटरल वाला थोड़ा ज़्यादा दूर था बॉडी से, लेकिन genu valgum वाले कंडीशन में लेटरल वाला क्या हो गया, अंदर की तरफ थोड़ा चला गया। अब चूंकि लेटरल वाला अब अंदर की तरफ चला गया है तो weight bearing लाइन जो है वो कहाँ हो जाएगा, वो शिफ्ट कर जाएगा ना। weight bearing लाइन तो अपनी जगह पे ही है, लेकिन जो लाइन पहले यहाँ होकर के क्रॉस कर रहा था, इस जगह पे होकर के क्रॉस कर रहा था लेट से, वो लाइन अब कहाँ होकर क्रॉस करेगा, वो अब लेटरल कंपार्टमेंट पे होकर के क्रॉस करेगा। क्यों? क्योंकि लेटरल कंपार्टमेंट जो वो अंदर की तरफ चला गया है, किसमें, genu valgum में। Okay, so this is why weight bearing line shift from the medial to the lateral compartment. क्यों medial to the lateral compartment? क्योंकि जो हमारा लेटरल कंपार्टमेंट है वो अंदर की तरफ शिफ्ट कर गया है, मूव कर गया है, ठीक है। और यही तो है हमारा जो deformity है, ठीक है। तो ये हो गया genu valgum. और अगर मैं बात करूं genu varum के बारे में तो क्या है, लेटरल कंपार्टमेंट और दूर हो गया है, तो जो लाइन है जो ये गया हुआ है लेटरल कंपार्टमेंट चूंकि और दूर हो गया है तो वजन कहाँ पड़ेगा, मीडियल वाले पे ज़्यादा वजन पड़ेगा। तो ये था हमारा tibiofemoral alignment के बारे में और weight bearing forces के बारे में। मैंने इस वीडियो को जितना detail में हो सकता था उतना detail में समझाया है, जितना सिंपल हो सकता था उतना सिंपल में समझाया है। बट स्टिल इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप लोगों को फिर भी कोई डाउट बच रहा है, आप स्टिल मुझे कमेंट कीजिए और मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। So thank you so much for watching this video.